बिहार के लखी सराय जिले में गोली बारी से दो संदिक्द माववादी मारे गए बिहार के लखी सराय जिले के वनक्षेतर में बुधवार को सुरक्षा बलों के साथ मुटभेड में दो संदिक्द माववादी मारे गए माववादी विरोधी अभ्यान की दोरान मुटबेर शुरू हो गई थी जिसे पुलिस को विद्रोहियों की एक बैठक के बारे में सूचना मिलने के बाद शुरू किया गया था पुलिस ने बताया कि दोनों में से एक वर्दी में था उसके पास पुलिस से लूटी गई अत्यादुनिक सेल्फ लोटिंग राइफल थी दोनों की पहचान जगदीश कोड़ा और ब्रेंदर कोड़ा के रूप में हुई है राश्ट्रिय खनिज विकास निगम लिमिटेड का अब तक का सर्श्रेष्ट महीना रहा जन्वरी इस पात मंत्राले की तहट कायरत भारत के सबसे बड़ी लोह अयस्क उत्पादक राश्ट्रिय खनिज विकास निगम लिमिटेड ने जन्वरी 2022 के महीनी में 4.56 मिट्रिक जनलोह अयस्क का उत्पादन किया और 4.24 मिट्रिक तन की विक्री की है थनंग शेत्र की प्रमुप कंपणी ने पिछले वर्ष की इसी अवधी की तुलना में उत्पादन में 8.14 पतिशत तथा विक्रे में 3.4 पतिशत के व्रधी दर्ज की है मायावती ने यूपी चुनाव के लिए की पहली रैली आगरा में मायावती ने बीजेपी के साथ साथ कॉंग्रिस और सपा को भी निशाने पर लिया इस रैली में उन्होंने इन पार्टियों पर जम कर हल्ला बोला गाड़ी की हेड लाइट जलाकर रात आठ बजे तक ली गई इंटर की परीक्षा मोतीहारी के महराजा हरेंदर किशोर कॉलेज में पुलिस की गाड़ी से लाइट जलाए गई तब जाकर छातों ने एक्जाम दिया क्योंकि कॉलेज में लाइट नहीं थी परिक्षा केंद्र पर सिटिंग अरेंजमेंट में गरबड़ी के कारण चार बजी तक परिक्षारतियों के बीच प्रश्र पत्र और कौपी का वित्रण नहीं हो सका था इस घटना का विडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है पहले नाम पर विवाद अब तिरंगे के रंग में रंग दिया गया आंध्र प्रदेश का जिन्ना टावर आंध्र प्रदेश के गुंतूर में जिन्ना टावर को लेकर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा जिस टावर के नाम को लेकर पहले से विवाद जारी है अब उसे तिरंगे के रंग में रंग दिया गया है और कल वहाँ पर धजा रोहन करने की तयारी है ये एलान गुंटूर इस्ट के विधायक मुहम्मद मुस्तफा ने किया है दरसल लंबे समय से जिन्ना टावर को लेकर विवाद चल रहा था बीजेपी ने मांग की थी कि इस टावर का नाम पूरु राश्ट्रपती एपिजे अब्दुल कलाम के नाम पर होना चाहिए किन्तों वहां के विधायक ने कहा कि कल यहां पर तिरंगा फैराय जाएगा ऐसा कर बीजेपी को आयना दिखाने का प्रयास है जो इस टावर का नाम बदलने की मांग कर रही है